हेलो एंड welcome दोस्तों, स्वागत है आपका target for IQ में। और आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं janta curfew को लेकर। ये टॉपिक है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसमें हम चर्चा करेंगे। और क्योंकि आज 22 मार्च 2020 को आ, आ, पूरे संपूर्ण भारत में janta curfew है और janta curfew को मैंने सदा बिल्कुल एक सिंपल लैंग्वेज में, साधारण शब्दों में आप लोगों के लिए लिखा है। I hope आपको ये वीडियो बहुत ही पसंद आएगी और हो सकता है कि आपके आने वाले एग्ज़ाम में इस कीवर्ड का मीन्स janta curfew का बारे में लिखवा लिया जाए या पूछ लिया जाए, ठीक है। तो जो फैक्ट हैं वो मैंने आपको पिंक पेन से लिख लिए हैं और बाकी मेंस पॉइंट ऑफ व्यू से मैंने इसको लिख लिया है, ठीक है। तो janta curfew का जो शाब्दिक अर्थ है वो है जनता के लिए जनता द्वारा खुद पर लगाया गया कर्फ्यू, ठीक है। और इस शब्दावली का प्रयोग पहले कभी नहीं हुआ है, लेकिन पहली बार भारत के प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी द्वारा 2020 में जो फैला है कोरोना वायरस, उस जो वैश्विक महामारी है उसके दौरान ये 19 मार्च को रात 8 बजे घोषणा की गई राष्ट्रीय संबोधन पर, ठीक है। और इसके महत्वपूर्ण बिंदु हैं, 22 मार्च को ये भारत में प्रभावी होगा और 22 मार्च को सुबह 7 बजे से 9 बजे तक ये लागू रहेगा, जिसके अंतर्गत सभी नागरिक घरों के अंदर रहेंगे। केवल डॉक्टर यानी चिकित्सा से संबंधित व्यक्ति और पुलिस, मीडिया और अति आवश्यक कामों से जुड़े लोग ही बाहर निकल सकेंगे, बाकी सब लोग अपने घर में ही रहेंगे, ठीक है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है, इसमें याद रखना है। और ये केवल 14 घंटे के लिए होगा, ये भी याद रखना है। और इसमें एक इम्पोर्टेंट बात ये मज़ेदार है कि शाम 5 बजे सभी नागरिक अपने दरवाज़ों, खिड़कियों और बालकनी पर खड़े होकर आवश्यक सेवाएँ देने वाले, मतलब ऐसे लोग जो मैं पहले बता चुका हूँ, जिसमें लोगों को अवेयर करते हो, डॉक्टर्स हैं और आपके पुलिस बल हैं, इन लोगों के लिए थाली और ताली दोनों बजाकर या साथ में घंटियाँ बजाकर इनकी सम्मान की भावना से इन्हें प्रोत्साहित करेंगे, ठीक है। तो ये आपका कर्फ्यू है। एक बात मैं बता दूं, क्या जनता का कर्फ्यू लोगों के लिए मानना अनिवार्य है? तो ऐसा कुछ नहीं है, ये सरकार की एक गाइडलाइन होती है। लेकिन लॉकडाउन और janta curfew में फ़र्क है। लॉकडाउन में जनता को मानना ही पड़ता है और वो इसके अंतर्गत बाउंड हो जाते हैं, इसलिए दोनों में अंतर भी अगर आप लोगों को लिखना है तो janta curfew में जो व्यक्ति हैं, नागरिक हैं, उन्हें सरकार की बातों का मानना अनिवार्य नहीं होता है, जबकि लॉकडाउन में जनता को सरकार के सभी नियम और कानूनों का पालन करना बेहद ज़रूरी है। ये आप लोगों को याद रखना है, ठीक है।
इसके साथ साथ मैंने कुछ अपनी व्यक्तिगत राय लिखी है जो आई होप आपको पसंद आएगी। और प्लीज़ जो भी लोग इस वीडियो को देख रहे हैं उनसे मेरी दिल से रिक्वेस्ट है कि आप लोग इसे शेयर करें ताकि लोगों तक पता चल सके और हम इसे बच सकें। कोरोना जो है वैश्विक महामारी के रूप में भारत सहित सभी बड़े-बड़े देश, जितने भी समस्त देश हैं और उनकी जनता के सहयोग से कानून, नियम और जागरूकता फैलाने के तरह-तरह के कार्यक्रम किए जा रहे हैं, जिसमें समय-समय पर जनता द्वारा गाइडलाइन भी दी जा रही है, आप लोगों को पता है। तो मैंने इसी एक, एक संक्षिप्त यानी कंसाइज फॉर्म में इसको लिखा है और आई होप आपको ये पसंद आया होगा। और आप लोग भी आज घर पर रहें, संडे है, 22 मार्च है, जनता कर्फ्यू पर कुछ लिखें, कुछ अच्छा पढ़ें, कुछ घर में कुछ एक्टिविटी करें, लेकिन घर से बाहर बिल्कुल ना निकलें। दूसरों को अवेयर करें। सोशल मीडिया पर आप कुछ अच्छा मैसेज शेयर कर सकते हैं दूसरों लोगों के लिए। और आई होप आपको ये पसंद आया होगा। और ये पीडीएफ आपको अगर चाहिए तो आप मेरा टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं, जिसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ आपको, ठीक है। तो आई होप janta curfew हम सभी लोग इसका पालन करेंगे, और क्योंकि राष्ट्र हित में के लिए हैं और ये किसी व्यक्तिगत या किसी धार्मिक जो मान्यताएँ हैं उन सबको तोड़ते हुए केवल और केवल मानवता का एक रास्ता है, हम सब उस पर ही चलना चाहते हैं, तो वो उसी के लिए है ताकि हम सब लोग इस कोरोना जैसी महामारी से बच सकें, ठीक है। तो thank you so much all of you. अपना ध्यान रखिएगा और संयम बरतें, सुरक्षित रहें, अकेले रहें। Thank you.